हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? कैसी चल रही है आपकी neet की तैयारी? I am sure बढ़िया चल रही है। भाई तैयारी को और मजबूत करिए। biology के साथ अक्सर ये चीज़ देखी जाती है, बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझे ये कहते हैं कि भाई मैम बहुत सारी इन्फॉर्मेशन को याद रखना बहुत मुश्किल हो जाता है, you know paper में रिकॉल करना। तो कोई बात नहीं, Flash Learn चैनल पर हम क्या करने वाले हैं भाई, हम याद करने वाले हैं बहुत सारी इन्फॉर्मेशन को रिटेन करने के लिए छोटी-छोटी निमोनिक्स और Short tricks की मदद से हम याद रखेंगे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन को। ठीक है, तो आज क्या करते हैं, Brain के जो चार Lobes हैं उनके नाम को याद करने की Short trick ढूंढते हैं। भाई Short trick क्या है? Short trick है फ्रंट टॉप। ठीक है, क्या याद रखना है आपको? फ्रंट टॉप। ठीक है, इस फ्रेज में ही छुपा हुआ है Brain के चार Lobes के नाम। ठीक है, तो पहले Brain के Lobes के बारे में जानते हैं और फिर हम याद करेंगे उन्हें कैसे, फ्रंट टॉप की फॉर्म में। ठीक है, सबसे पहला बेटा जो Brain का Lobe है वो है फ्रंटल। यहाँ ब्लू में आप देख रहे हो, this is the frontal lobe right in the front. ठीक है, Frontal Lobe सबसे बड़ा Lobe होता है भाई, प्लानिंग के साथ, कोऑर्डिनेशन, रीजनिंग के साथ जुड़ा हुआ। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं Tempral Lobe पर। Tempral Lobe जो होता है वो बेसिकली हेड के साइड पर होता है। ठीक है, और क्या काम होता है Tempral Lobe का? बेसिकली मेमोरी के साथ जुड़ा है, इमोशन के साथ जुड़े हुए इसके सारे फंक्शंस हैं। ठीक है, तीसरे Lobe की बात करें भाई, वो है हमारा Occipital lobe, right at the back of the head. क्या है? Occipital lobe. तो Occipital Lobe है तीसरा Lobe. चौथे Lobe पर आते हैं, क्या है? वो है Parietal lobe. This is the parietal lobe. ठीक है, Parietal lobe जो है वो सेंसरी इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने का काम करता है। अब चार Lobes के नाम तो हो गए भाई, फ्रंटल, टेम्पोरल, Occipital और पेराइटल। याद कैसे रखें? बहुत आसान है, याद सिर्फ ये रखना है फ्रंट टॉप। फ्रंट फ्रंटल को दर्शाता है फ्रंट शब्द, टॉप का जो टी है that refers to temporal, O जो है वो है Occipital के लिए और पी जो है वो है पेराइटल के लिए। ठीक है, तो पेराइटल का पी, Occipital का ओ, टेम्पोरल का टी, इन तीनों ने मिलके क्या बनाया भाई? इन तीनों ने मिलके बनाया टॉप। और फ्रंट जो शब्द है वो दर्शाता है Frontal Lobe को। ठीक है, तो एफ से फ्रंटल, ठीक है, फ्रंट टॉप में याद कैसे रखोगे? फ्रंट फ्रंटल के लिए, टी जो है वो टेम्पोरल के लिए, ओ जो है वो Occipital के लिए और पी जो है वो पेराइटल के लिए। तो फ्रंटल, टेम्पोरल, Occipital, पेराइटल, हो गए नाम चार याद, था भाई मुश्किल। ठीक है, तो ऐसी ही ट्रिक्स के जरिए हम और इंफॉर्मेशन को याद करेंगे। प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, और ट्रिक्स के लिए I will bring in more videos. So for now thank you very much.